तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर राजपथ पर सेना ने अपना पराक्रम दिखाया। खास बात यह रही कि देश की आजादी के 75 साल पूरे होने पर इस पर इस बार 75 विमानों ने फ्लाई पास्ट में हिस्सा लिया और आसमान में उड़ान भरकर इन विमानों ने एक से बढ़कर एक करतब दिखाए। फ्लाई पास्ट में सबसे पहले पांच मी सेवनटीन हेलीकॉप्टर आए, जिनके बाद चिनूक हेलीकॉप्टरों ने राजपथ के ऊपर उड़ान भरी। उनके पीछे आ रहे सारंग हेलीकॉप्टर ने तिरंगा फॉर्मेशन बनाकर आसमान में रंग बिखेरे। इस बार के फ्लाई पास्ट की एक और खास बात यह रही कि पहली बार विमानों के कॉकपिट से तस्वीरें ली गईं, जिन्हें देखकर लोगों ने खूब तालियां बजाईं। इसके बाद आसमान में एक साथ पांच रफाल लड़ाकू विमानों ने अपना जलवा दिखाया। उनमें एक विमान को फ्लाइट लेफ्टिनेंट शिवांगी सिंह उड़ा रही थी, जो राफाल लड़ाकू विमान उड़ाने वाली पहली महिला पायलट बनी। वहीं राजपथ पर मौजूद लोगों को उस वक्त शानदार नजारा देखने को मिला जब तीन सुखोई विमानों ने त्रिशूल फॉर्मेशन बनाकर आसमान में खतरनाक करतब दिखाए, जिन्हें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी देखते रह गए।
Going higher up into the clouds.
Sukhoi के बाद फ्लाईपास्ट में शामिल 17 जगुआर विमानों ने उड़ान भरी। उन्होंने देश की आजादी के 75 साल पूरे होने पर आसमान में इस अंक की आकृति बनाई, जिसने लोगों का दिल जीत लिया। गणतंत्र दिवस की परेड में तीनों सेनाओं की झांकियां भी निकाली गईं, जिनके जरिए सेना ने अपनी ताकत दिखाते हुए एक से बढ़कर एक हथियार, टैंक और मिसाइलों का प्रदर्शन किया। सौभाग्य की बात है कि फ्लाई पास्ट में शामिल सभी 75 विमानों ने उत्तर भारत के आठ अलग अलग एयरबेस से उड़ान भरी थी। इसके बावजूद उन्होंने आपसी तालमेल बिठाकर आसमान में कई करतब दिखाए।